तो इस वीडियो में हम देखेंगे swallowed star episode 129 को। सो let's watch. जिनको वीडियो पसंद आती हो वो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और हाँ, एक कमेंट जरूर करना। तो ये एपिसोड स्टार्ट होती है और हम देखते हैं लुओ फेंग एक पोर्टल से होकर किसी और यूनिवर्स में आ जाता है और अब जीनियस वॉर स्टार्ट हो चुकी है। लुओ फेंग कहता है कि यहाँ का ग्रेविटी तो आज से टेन टाइम ज्यादा है। इस यूनिवर्स में ज्यादा ग्रेविटी होने के कारण वो सही से फ्लाइंग शटल को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। वो कहता है कि यहाँ की ग्रेविटी तो इनर वर्ल्ड से भी काफी ज्यादा हाई है। फिर हम देखते हैं इस यूनिवर्स में लुओ फेंग जैसा ही काफी सारा पोर्टल ओपन हुआ था जहाँ से यूनिवर्स के सारे वॉरियर इस वर्ल्ड में एंटर कर रहे थे जो लोग इस जीनियस वॉर में पार्टिसिपेट किए हैं। तभी लुओ फेंग देखता है कि उस वर्ल्ड में और भी काफी सारे वॉरियर एंटर करते हैं, पर अचानक से ही उनमें से एक वॉरियर काफी बुरी तरह मारा जाता है और वो फौरन ही एलिमिनेट हो जाता है। फिर वो दोनों वॉरियर उस बंदे के पीछे पड़ जाते हैं जिसने उसे किल किया। ये सब देखकर लुओ फेंग अपने आर्मर को असेंबल कर लेता है और कहता है कि वो अभी तो इस वर्ल्ड में एंटर किया था पर यहाँ तो पहले से ही वॉर स्टार्ट है। और हम देखते हैं वो वॉरियर आपस में काफी खतरनाक सा बैटल कर रहे थे। वो एक दूसरे को किल करके एलिमिनेट कर रहे थे। ये देखकर लुओ फेंग फौरन ही उनसे बचते हुए एक सेफ प्लेस पे छुप जाता है और कहता है कि ये वर्ल्ड तो काफी ज्यादा बड़ा है और इसमें 8.2 बिलियन जीनियस गैदर हुए हैं। इसका मतलब इस वर्ल्ड में काफी खतरनाक बैटल होगी, तो उसे बचकर रहना होगा। You can imagine 8.2 billion warrior इस वर्ल्ड में एंटर किए हैं, तो आप समझ सकते हो कि इस वर्ल्ड में कितना खतरनाक लेवल का फाइट होगा। लुओ फेंग बताता है कि ये पूरा वर्ल्ड कुछ देर में पूरे वॉरियर से भर जाएगा और सारे वॉरियर एक दूसरे को एलिमिनेट करने पे लगे हैं। लुओ फेंग उनके बैटल को देखकर फौरन ही छुप जाता है, पर उनमें से एक लेडी लुओ फेंग को नोटिस कर लेती है और वो फौरन ही लुओ फेंग पे अटैक करती है, जिससे वो स्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय हो जाता है। और अब उसका सामना लुओ फेंग से होता है, जहां लुओ फेंग फौरन ही फिश स्वॉर्ड का यूज करते हुए उस पर अटैक करता है और लुओ फेंग के फर्स्ट अटैक से वो काफी बुरी तरह मारी जाती है। फिर लुओ फेंग को पता चलता है कि उसके करीब और भी ज्यादा वॉरियर आ रहे हैं और हम देखते हैं कुछ वॉरियर का टीम लुओ फेंग की ओर आगे बढ़ता है, पर लुओ फेंग उनसे बचते हुए एक कोने में छुप जाता है और कहता है कि बेहतर होगा कि इतना जल्दी रिस्क ना ले, क्योंकि वो अनजान से इन्वायरमेंट में किसी के साथ फाइट नहीं कर सकता। उसे इस एनवायरनमेंट को समझने में थोड़ा टाइम लगेगा। फिर वो एक सेफ जगह पर आता है और सारे वॉरियर को स्कैन करने लगता है और बताता है कि यहाँ पे सारे वॉरियर का लोकेशन मौजूद नहीं है, बस इसमें टॉप 1001 वॉरियर का ही लोकेशन दिखता है, जिसका मतलब 1001 तक जितने भी वॉरियर का रैंक है उन सभी का लोकेशन सारे वॉरियर को दिखेगा। और अब तो ये बैटल स्टार्ट हो चुकी है, तो अब ज्यादातर वॉरियर इन टॉप जीनियस को ही टारगेट करेंगे क्योंकि सभी को इन सभी का लोकेशन दिख रहा है। लुओ फेंग कहता है कि पहले उसे कल्टीवेशन पे प्रैक्टिस करना होगा ताकि वो येंसन वेपन का फर्स्ट लेवल को अचीव कर ले, उसके बाद उसका स्ट्रेंथ और भी ज्यादा इम्प्रूव हो जाएगा। दूसरी ओर हम देखते हैं लुओ फेंग का बेटा उसके स्लेव के साथ मस्ती कर रहा था और उसका दूसरा बेटा लुओ फेंग मास्टर होंग और लेसन का वॉर देखने के लिए एक्साइटेड था, पर उसे वॉर नहीं केवल उनके रैंक ही दिख रहे थे। वो हर बार ट्राई कर रहा था कि उसे वॉर दिखे और उसकी सेवा में लुओ फेंग के स्लेव भी मौजूद थे। इधर लुओ फेंग बाइकालो के साथ मस्ती कर रहा था जबकि उसका भाई वॉर में कंसंट्रेट कर रहा था।
तो उसके मस्ती करने से उसे डिस्टर्ब हो रहा था, इसलिए वो गुस्से से उसे मारता है और कहता है शोर करना बंद करो, ये तो काफी गुस्से वाला है। वो कहता है कि मुझे फाइट नहीं दिख रही है, मैं बस केवल रैंकिंग को ही देख पा रहा हूँ। इधर दूसरा भाई नीचे गिरने वाला था पर ओगू उसे मेंटल पावर से बचा लेता है। वो कहता है हमें तो केवल रैंकिंग दिख रही है और हम तो फाइट देखना चाहते हैं, ये तो काफी बोरिंग हो रहा है। दूसरा भाई बताता है कि मॉम ने बताया था कि हम वॉरियर के फाइटिंग सीन और किलिंग सीन को देख नहीं सकते। फिर वो देखता है कि मास्टर लीसन का रैंक अचानक से ही काफी ज्यादा बढ़ रहा है। वो सब काफी ज्यादा खुश होते हैं। इधर हम देखते हैं मास्टर लीसन एक लेडी वॉरियर से फाइट कर रहा था। दोनों में काफी अच्छा स्वॉर्ड फाइट होता है। मास्टर लीसन उस पर स्वॉर्ड से अटैक करते हैं पर वो उसके अटैक को आसानी से ब्लॉक कर लेती है। लेकिन फिर मास्टर लीसन अपने थंडर पावर का यूज करते हुए उस पर अटैक करते हैं, जिससे वो वॉरियर वहीं पे एलिमिनेट हो जाती है। और ऐसा करके मास्टर लीसन सारे वॉरियर को डिफीट करते हुए अपने रैंक को ऊपर ले जा रहे थे। फिर वो मास्टर लीसन के लिए काफी खुश हो रहा था और वो कहता है कि अंकल होंग और उसके डैड का रैंक तो काफी ज्यादा नीचे है और उनका रैंक बढ़ भी नहीं रहा है। वो काफी ज्यादा शौक होता है कि उनका रैंक तो 110 मिलियन पीपल के बाद है। तो दूसरा भाई कहता है कि इसे ही प्रिजर्विंग स्ट्रेंथ कहते हैं, मतलब कि वो दोनों अभी अपने स्ट्रेंथ को प्रिजर्व करके रखे हैं और कल्टीवेशन करके अपने स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर रहे हैं। इधर हम देखते हैं लुओ फेंग का रैंक देखकर हार ग्रेव हंस रहा था और कहता है ऐसा लगता है कि नाबिने को लुओ फेंग से फाइट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि लुओ फेंग का रैंक इतना ज्यादा नीचे है कि वो ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएगा। दूसरी ओर नोलेंसन भी लुओ फेंग का रैंक को देखकर खुश था और कहता है हमें किसी भी हाल में लुओ फेंग को उस सिलेक्शन से पास नहीं होने देना है। इधर लुओ फेंग उस डिवाइन वेपन का फर्स्ट फॉर्म मास्टर करने की कोशिश कर रहा था और 10 दिन तक लगातार कल्टीवेशन करने के बाद फाइनली वो पैंथम स्वॉर्ड का फर्स्ट फॉर्म मास्टर कर लेता है और इस फर्स्ट फॉर्म को येंसन वेपन कहते हैं। लुओ फेंग बताता है कि फाइनली वो येंसन वेपन को तो मास्टर कर लिया, पर अब उसे उन थाउजेंड जीनियस से फाइट करना होगा जो कि उन सारे क्राउड से काफी ज्यादा पावरफुल हैं। फिर लुओ फेंग अपने आसपास के एरिया को स्कैन करने लगता है, जहाँ पे वो अपने काफी करीब काफी सारे वॉरियर को पाता है जो कि छुप कर उसकी ओर आगे बढ़ रहे थे। उनको महसूस करता है और कहता है कि ये तो नो लैनवी है। इनके ऑरा को देखकर ऐसा लगता है कि ये काफी ज्यादा पावरफुल है, कुली वॉरियर लीवो जैसा है और क्योंकि ये एक मास्टर है तो इसका चांस और भी ज्यादा बढ़ जाता है, ये काफी ज्यादा पावरफुल होगा। फिर अचानक से वो सारे लोग एक साथ लुओ फेंग पे अटैक करने बढ़ते हैं। दोनों साइड से वो लोग लुओ फेंग पे अटैक करने वाले थे और लुओ फेंग कल्टीवेशन कंप्लीट करके वहीं बैठा था, पर जैसे ही वो उन पे अटैक करते हैं लुओ फेंग अपने गोल्डन बेस ऑरा को रिलीज करता है और क्योंकि अब गोल्डन बेस यूनिवर्स लेवल का है तो उसका ऑरा काफी ज्यादा पावरफुल है। बस गोल्डन बेस का ऑरा रिलीज होने की वजह से वो सारे वॉरियर काफी दूर पीछे चले जाते हैं। वो सारे वॉरियर काफी दूर पीछे चले जाते हैं और लुओ फेंग उन पे फिशिंग स्वॉर्ड से अटैक करता है और कहता है अपने बॉस से जरूर कहना अटैक करने से पहले बंदे के बारे में सही से जान ले।
वो उन पे फिशिंग शॉट से अटैक करता है और वो बंदे उस अटैक को डॉज करते हुए लुओ फेंग पे शॉट से अटैक करते हैं। तो लुओ फेंग फौरन ही माउंटेन शील्ड बनाकर उनके अटैक को ब्लॉक कर देता है और फौरन ही उनमें से एक बंदे को फेसिंग शॉट से किल कर देता है। अब वो लगातार फेसिंग शॉट की मदद से उनमें से एक एक करके सारे बंदे को किल कर रहा था। ये देखकर एक बंदा लुओ फेंग के डर से वहाँ से भागने की कोशिश करता है। तो लुओ फेंग कहता है तो तुम यहाँ से भागना चाहते हो। फिर वो उस पर फिशिंग शॉट से अटैक करता है, लेकिन वो बंदा काफी कोशिश करने के बाद वो अपने शॉट से फेसिंग शॉट अटैक को ब्लॉक कर देता है और फौरन ही एक स्टेचू के पास जाने लगता है। तो गुस्से से लुओ फेंग भी उसका पीछा करते हुए फ्लाइंग नाइफ से उस पर अटैक करता है, लेकिन इस बार भी वो बंदा सारे फ्लाइंग नाइफ से बच जाता है, पर फिशिंग शॉट अटैक से वो बच नहीं पाता है और काफी जोर से नीचे गिरता है। ये सब देखकर वो बंदा और भी ज्यादा फास्ट फ्लाई करते हुए अपने मास्टर की ओर भाग रहा था। फिर लुओ फेंग उस पर ड्रिलिंग कोन से अटैक करता है और वो काफी ज्यादा घायल हो जाता है। तो वो बंदा उस अटैक से काफी ज्यादा घायल हो जाता है, लेकिन अब वो अपने मास्टर के काफी ज्यादा करीब आ गया था। तभी आगे से लुओ फेंग उसके सामने आता है तो कि वो बंदा कहता है कि मैं तो यही चाहता था कि तुम मेरे पीछे आओ। गुस्से से लुओ फेंग उसे फ्लाइंग नाइफ से वहीं पे किल कर देता है। लुओ फेंग उसे किल करके काफी ज्यादा खुश हो रहा था, पर तभी वहाँ काफी सारे वॉरियर लुओ फेंग को आवाज देते हैं और कहते हैं तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम फाइट करते करते हमारे विच रॉयल फैमिली की टेरिटरी में एंटर किए हो, तुम्हारी इतनी हिम्मत, आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तो लुओ फेंग सोचता है कि वो बंदा जानबूझकर मुझे यहाँ पे लाया ताकि ये लोग मुझ पर अटैक करें। फिर उनका मास्टर सभी को ऑर्डर देता है कि इसे किल करो। इधर हम देखते हैं लुओ फेंग की पूरी फैमिली उसके वार को देख रहे थे। ये सब देखकर सोजिन घबरा जाती है, उसके मॉम डैड भी घबरा रहे थे कि अब लुओ फेंग का क्या होगा। और हम देखते हैं उल्टा लुओ फेंग ही एक एक करके उन सारे बंदे को किल कर रहा था। लुओ फेंग बस अपने फेसिंग शॉट से ही उन सारे बंदे को किल कर देता है। ये देखकर उसके डैड काफी ज्यादा खुश होते हैं और इस फाइट को देखने के लिए बाइकालो भी यहाँ पे आ जाता है। तो नंबर वन उससे पूछता है कि ओगू कहाँ है। वो बताता है कि वो लुओ फेंग और लुओ हाई की केयर कर रहा है। फिर वह ये जानकर काफी ज्यादा खुश होता है कि लुओ फेंग सिक्स थाउजेंड पीपल को क्रॉस कर चुका है और अब उसका रैंक भी काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है और लगातार लुओ फेंग इस वर्ल्ड में एक एक करके सारे वॉरियर को किल करते जा रहा था, जिससे उसका रैंक भी काफी ज्यादा फास्ट आगे बढ़ रहा था। ये जानकर उसकी पूरी फैमिली काफी ज्यादा खुश होती है। बाइकालो बताता है कि फर्स्ट वन थाउजेंड रैंक वाले लोग उन सभी का लोकेशन इस वर्ल्ड में रिवील होगा। आगे हम देखते हैं लुओ फेंग उस वर्ल्ड में काफी सारे बंदे को उसके मास्टर के सामने ही किल कर देता है। वो फ्लाइंग नाइफ से विच रॉयल फैमिली के बंदे को काफी बुरी तरह किल कर रहा था। वो बंदा कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुमने विच रॉयल फैमिली के बंदे को किल किया, तुम्हें मैजिक हैमर डेफिनेटली किल करेगी। तभी वहाँ लुओ फेंग अपेयर होता है और कहता है कि मेरा बैकग्राउंड तुम्हारे जैसा नहीं है, क्योंकि इस जगह पे स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग ही लोगों को जज किया जाता है और वो उन सभी बंदे को किल कर देता है। फिर वो काफी तेजी से नीचे की ओर जाता है। साथ ही वो फ्लाइंग नाइफ से लगातार उस वर्ल्ड में वॉरियर को किल कर रहा था और थोड़ा नीचे आकर वो स्पेसशिप पर लैंड करता है। साथ ही वो अपने फ्लाइंग नाइफ से उन सारे स्पेसशिप को भी डिस्ट्रॉय कर देता है, जिससे वहाँ एक साथ काफी सारे बंदे मारे जाते हैं। इधर गौसन वेदी भी इस वॉर को एंजॉय कर रहा था। तभी वो देखता है कि लुओ फेंग तो इस वर्ल्ड में उन सारे बंदे को किल करके तबाही मचा रहा है। वो लुओ फेंग के लिए काफी ज्यादा खुश होता है और साथ ही अब लुओ फेंग इतने सारे बंदे को किल कर चुका था कि अब वो टॉप वन वन रैंक में आ चुका है। ये देखकर नोलेंसन को काफी ज्यादा गुस्सा आता है। अब वो लुओ फेंग पे काफी ज्यादा गुस्सा कर रहा था। इधर जैसे ही ब्रोलिन को इस बारे में पता चलता है, वो तो लुओ फेंग के रैंक को देखकर काफी ज्यादा हैरान होती है और कहती है और कहती है कि कई साल से ब्लैक ड्रैगन माउंटेन एम्पायर का एक बंदा भी इस रैंक को अचीव नहीं कर पाया है, जब जबकि लुओ फेंग तो आसानी से इस रैंक को अचीव कर लिया। फिर वो अपने ग्रैंडपा से पूछती है अब हमें क्या करना चाहिए। तो उसके ग्रैंडपा कहते हैं कि जो लोग टॉप 1001 रैंक को अचीव करते हैं अब उन सभी का लोकेशन सारे पब्लिक को रिवील होगा, सभी को एक दूसरे का लोकेशन मालूम होगा, जिससे अब लुओ फेंग का और भी ज्यादा चांस बढ़ जाता है कि वो एलिमिनेट हो जाए, क्योंकि वो गैनो यूनिवर्स किंगडम के रॉयल फैमिली को ऑफेंड किया है। वो लोग इसे इतने आसानी से जाने नहीं देंगे, जरूर वो लुओ फेंग को किल करेंगे। इधर हम देखते हैं लुओ फेंग काफी तेजी से आगे बढ़ रहा था। फिर कुछ बंदे जैसे सुनते हैं कि मैजिक हैमर यहाँ पे आ गया, वो सब डर से फौरन ही वहाँ से भागने लगते हैं। ऐसा मानो मैजिक हैमर के नाम से ये सारे वॉरियर काफी ज्यादा डरते हो। जैसे ही सब लोग मैजिक हैमर के नाम सुनते हैं वो सब फौरन ही वहाँ से भागने लगते हैं। पर तभी एक बंदा जिसके पास मैजिक हैमर था एक बंदे को पकड़ता है और उसे मैजिक हैमर से काफी बुरी तरह किल कर देता है। जैसे वो मैजिक हैमर को एक्टिवेट करता है उससे काफी ज्यादा पावरफुल एनर्जी रिलीज होती है, इवन कि उससे काफी सारे स्ट्रक्चर भी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। फिर वो बंदा अपने पास लुओ फेंग को स्कैन करता है और फौरन ही मैजिक हैमर को एक्टिवेट करके लुओ फेंग का पीछा करता है। इधर हम देखते हैं मास्टर होंग एक लेडी वॉरियर से फाइट कर रहा था, जहाँ पे वो लेडी मास्टर होंग को बराबरी का टक्कर दे रही थी। दोनों अपने शॉट से फाइट कर रहे थे। फिर मास्टर होंग अपने डोमेन को एक्टिवेट करते हैं और अब उन दोनों में फाइट होने लगती है। मास्टर होंग उस पर अपने स्पेयर से अटैक करते हैं, जिससे उसका डोमेन भी डिस्ट्रॉय हो जाता है। उस लेडी के पास भी एक डोमेन था, वो अपने डोमेन को एक्टिव कर दिया है और इधर मास्टर होंग भी अपने डोमेन को एक्टिव करते हैं। फिर दोनों एक साथ अपने स्पेयर से अटैक करते हैं, जिससे वहाँ काफी ज्यादा पावरफुल एनर्जी रिलीज होता है। एंड हमें रिवील होता है कि वो लेडी अपने स्पेयर को मास्टर होंग के अंदर घुसा दी है, पर असल में ये बस एक इल्यूजन था जो कि मास्टर होंग अपने डोमेन के अंदर कर रहे थे और असल में मास्टर होंग अपने स्पेयर से उस लेडी को वहीं पे किल कर देते हैं। इधर हम देखते हैं लुओ फेंग काफी तेजी से आगे बढ़ रहा था और उसके पीछे काफी सारे वॉरियर पड़े थे। लुओ फेंग बहुत ही फास्ट उनसे पीछे छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, पर वो सारे लोग एक साथ उन पर अटैक करने वाले थे। तो लुओ फेंग अपने फ्लाइंग नाइफ का यूज करते हुए उन सारे लोगों को एक साथ किल कर देता है। लुओ फेंग बस अपने शॉट से उन सभी बंदे को किल कर दिया। फिर वो एक सेफ जगह पे छुपने जाता है और अपने आसपास के एरिया को स्कैन करने लगता है, पर तभी अचानक ही वहाँ एक बंदा लुओ फेंग पे अटैक करता है। लुओ फेंग फौरन ही अपने माउंटेन सील से उसके अटैक से बच जाता है, पर तभी वो देखता है कि तीन बंदे एक साथ उस पर अटैक कर रहे हैं। तो लुओ फेंग फौरन ही फ्लाई करते हुए ऊपर आ जाता है और लुओ फेंग एक साथ अपने मेंटल पावर का यूज करते हुए उन वॉरियर से खुद को डिफेंड कर रहा था, साथ ही फेसिंग शॉट से भी उन्हें किल कर रहा था। और एक लेडी तो नीचे दबी थी, तो लुओ फेंग उसे भी वहीं पे किल कर देता है। उन सभी को किल करने के बाद वो फौरन ही एक स्पेसशिप पे लैंड करता है और कहता है कि अब टॉप 1001 वॉरियर का लोकेशन लीक हो चुका है, सभी को मेरा लोकेशन दिखता होगा, तो अब मुझे हर टाइम अलर्ट रहना पड़ेगा क्योंकि कभी भी उस पर अटैक हो सकती है।
तभी वो देखता है कि एक बंदा जिसके पास मैजिकल हैमर है काफी तेजी से उसका पीछा कर रहा है एंड लुओफेंग डिटेक्ट कर लेता है कि जरूर उस पर अटैक होने वाली है, इसलिए वो फौरन ही स्पेसशिप से नीचे आ जाता है एंड वो स्पेसशिप वहीं पे एक्सप्लोड हो जाती है। एंड जैसे लुओफेंग नीचे लैंड करने वाला था तभी उस पर मैजिकल हैमर से अटैक होता है और बस लुओफेंग थोड़ा सा के लिए उस हैमर से बच जाता है और वो हैमर इतना एक्यूरेट आ रहा था कि जहाँ लुओफेंग लैंड करने वाला था वो हैमर भी उसी पे अटैक करती। तो लुओफेंग लैंड करने से पहले ही फ्लाइंग शटल को एक्टिवेट करके अपना डायरेक्शन चेंज कर लेता है, जिससे वो उस हैमर से भी बच जाता है। फिर वो बंदा वहाँ पे आता है और कहता है तो तुम हो लुओफेंग। लुओफेंग देखता है कि ये तो मैजिकल हैमर है। इधर गाओसेन जैसे ही मैजिक हैमर के बारे में सुनता है वो काफी ज्यादा शॉक होता है और कहता है कि ये बंदा तो काफी ज्यादा क्रेजी है। जब से ये वॉर स्टार्ट हुआ है ये बंदा उस वर्ल्ड में ऑलमोस्ट सारे मास्टर को इस मैजिक हैमर से किल कर चुका है। ये बंदा काफी ज्यादा खतरनाक है और उससे भी ज्यादा खतरनाक इसका हैमर है, क्योंकि ये बंदा लैक्टा गैलेक्सी से बिलोंग करता है, टाइगर ऑफ डेथ के नाम से भी जाना जाता है और इस बार इसका सामना लुओफेंग से हुआ है। इधर एल्डर हारग्रेव बताते हैं कि ये मैजिक हैमर एंगारो क्लैन से है। इस रेस की खास बात है कि इस रेस वाले बंदे जब अपने एडल्टहुड को रीच कर लेते हैं तो वो ऑटोमेटिक यूनिवर्स लेवल को अचीव कर लेते हैं। तो इस क्लैन में कोई भी बंदा वीक नहीं है, सारे लोग यूनिवर्स लेवल से ऊपर ही है और गैन वो यूनिवर्स किंगडम भी इस क्लैन के साथ है। लुओफेंग उस बंदे का रैंक देखता है तो इसका रैंक 296 है। वो समझ जाता है कि हमारे बीच का रैंक का डिफरेंस तो काफी ज्यादा है, जिसका मतलब वो बंदा लुओफेंग से काफी ज्यादा पावरफुल है, क्योंकि ये पोजीशन वॉरियर के स्ट्रेंथ पे डिपेंड करता है। लुओफेंग कहता है कि मुझे तो केयरफुल रहना हो। वो बंदा कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुमने रॉयल फैमिली को किल किया। सब ऐसा करने की हिम्मत सिर्फ दो बंदे ही कर सकते हैं, या फिर तुम क्रेजी हो या फिर तुम बेवकूफ हो। फिर वो बंदा मैजिक हैमर से लुओफेंग की ओर पॉइंट करता है और लुओफेंग भी फ्लाइंग नाइफ से उसकी ओर पॉइंट करता है। एंड ये खतरनाक से बैटल हम नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे और उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.